आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, PHYSICS और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello friends, इस क्वेश्चन से बोल रहा है three dense point size bodies of samemass are attached at three verticesof a lightequilateraltriangle triangular frame. Identify the increasingorderof theirmomentof inertiaaboutfollowingaxis. और देखिएगा तीन एक्सिस दिया गया है। फर्स्ट एक्सिस दिया गया है about an axis perpendicular to plane and passing through a corner. Second दिया गया है about an axis perpendicular to the plane and passing throughcentre. And third दिया गया है about perpendicular perpendicular bisector of any side. देखिए गाइस, तो तीनों केस अज्यूम कर लेते हैं। सबसे पहले हम लोग यहाँ पे एक इक्विलेटरल ट्रायंगल बना लेते हैं। तो ये है हमारा इक्विलेटरल ट्रायंगल, ओके। ये इक्विलेटरल ट्रायंगल है और इसके तीनों कॉर्नर्स पे एक एक बॉल रखा हुआ है जिसका मास जो है वो सेम है। एक्चुअली डेंस पॉइंट मासेज हैं, ठीक है। तो हम लोग बॉल समझ लेते हैं इसको, ठीक है। यहाँ पे एक बॉल रखा हुआ है, यहाँ पे एक बॉल रखा हुआ है और यहाँ पे एक बॉल रखा हुआ है, ओके। तीनों का मास जो है वो एम, एम और एम मान लेते हैं, ओके। और जो इक्विलेटरल ट्रायंगल है गाइस, उसका साइड हम लोग टू ए मान लेते हैं, ओके। ए मान लेने से भी हो जाएगा, लेकिन टू ए मान लेने से कैलकुलेशन ज़्यादा ईजी हो जाएगी, इसलिए हम लोग साइड, साइड, साइड जो है इसका वो टू ए मान लेते हैं, ओके। अब देखिए फर्स्ट कंडीशन क्या बोल रहा है। फर्स्ट कंडीशन में हमें बोल रहा है about an axis perpendicular to the plane and passing through a corner, ठीक है। पासिंग थ्रू अ कॉर्नर, तो देखिए किसके अबाउट बोल रहा है गाइज, इसके अबाउट, ठीक है, इस एक्सिस के अबाउट, इस एक्सिस के अबाउट इसको हम लोग ऐसे रोटेट करें, ठीक है। इस एक्सिस के अबाउट, क्योंकि प्लेन के परपेंडिकुलर और पासिंग थ्रू अ कॉर्नर यही है, तो इस एक्सिस के अबाउट क्योंकि ये पॉइंट मास है तो इसका खुद का मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया सिर्फ इसका और इसका आएगा, ये जो दो अलग अलग मासेज हैं, ओके। तो देखिए फर्स्ट केस में मोमेंट ऑफ इनर्शिया को मैं आई वन कह देता हूँ, तो आई वन की वैल्यू क्या हो जाएगी, आई वन की वैल्यू हो जाएगी एम इंटू टू ए का whole square plus M into two A का होल स्क्वायर, क्योंकि पॉइंट मासेज है और पॉइंट मासेज का मोमेंट ऑफ इनर्शिया एक्सिस के अबाउट होता है मास इंटू एक्सिस से डिस्टेंस का स्क्वायर, ठीक है। तो ये एम इंटू टू ए का whole square plus M into two A का होल स्क्वायर, ये देखिए यहाँ से क्या मिल जाएगा, four M A square, four M A square, यानी ये हो जाएगा एट एम ए स्क्वायर, ठीक है। ये फर्स्ट केस में मोमेंट ऑफ इनर्शिया हो गया आई वन। अगर सेकंड केस की बात करते हैं गाइस, तो about an axis perpendicular to plane passing through the centre, ठीक है गाइस। इसका मतलब कि इस पॉइंट के अबाउट, सेकंड केस में इस पॉइंट के अबाउट हमें मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालना है, तो इसके लिए हमें क्या चाहिए, हमें तीनों पॉइंट मास का डिस्टेंस चाहिए, ठीक है। तो ये डिस्टेंस हमें फाइंड करना पड़ेगा, ये डिस्टेंस, तो इस डिस्टेंस को फाइंड करने के लिए ये हम लोग एक ट्रायंगल बना लेते हैं, ओके। क्योंकि ये एक राइट ट्रायंगल है और ये एंगल कितना होगा, थर्टी डिग्री होगा, क्योंकि ये पूरा जो है वो सिक्सटी डिग्री होता है, तो सेंटर से मिलाने वाली लाइन इक्विलेटरल ट्रायंगल है, तो इसको बाइसेक्ट करेगी एंगल को, तो थर्टी डिग्री ये एंगल हो जाएगा, ओके। इस डिस्टेंस को मान लेते हैं डी, और ये क्योंकि हमने टू ए माना हुआ है तो ये जो डिस्टेंस है ये हो जाएगा ए ओके तो देखिए यहाँ पे इस राइट राइट ट्रायंगल में हम लोग लगा सकते हैं कॉस का फॉर्मूला लगा सकते हैं। हम लोग लिख सकते हैं कॉस थर्टी डिग्री यहाँ से हम लोग लिख सकते हैं कॉस थर्टी डिग्री की जो वैल्यू होगी वो ए बाई डी के बराबर हो गई। कॉस थर्टी डिग्री की value root three by two होती है तो root three by two is equal to A by D यानी यहाँ से हमें मिल जाता है डी इक्वल टू देखिए डी इक्वल टू हमें मिल गया है two A by root three ठीक है गाइज़ क्योंकि ये सिमेट्रिक सिस्टम है, तीनों ही पॉइंट की जो डिस्टेंस है वो सेंटर से डी डी और डी होगा, इसलिए मोमेंट ऑफ़ इनर्शिया हम लोग लिख सकते हैं सेकंड केस में, जिसको मैं आई टू कह दे रहा हूँ। आई टू की वैल्यू हो जाएगी थ्री इंटू क्योंकि सिमेट्री है तो तीन से मल्टीप्लाई कर देंगे एक का निकाल के तो three into mass into distance distance का स्क्वायर यानी डी स्क्वायर ठीक है? यानी ये वैल्यू हो जाएगी थ्री एम डी की वैल्यू पुट करिए अगर तो देखिए two A by root three हो जाएगा, two A by root three का होल स्क्वायर ये हो जाएगा, ठीक है? तो यहाँ से देखिए हमें क्या मिल जाएगा, यहाँ से ये थ्री थ्री रूट थ्री का स्क्वायर थ्री हो जाएगा, जो ये कैंसिल आउट हो जाएगा और ये वैल्यू हमें यहाँ से मिल जाएगी फोर एम ए स्क्वायर, ठीक है? आई टू की वैल्यू हमें मिल चुकी है फोर एम ए स्क्वायर का सेकंड केस में। देखिए अब थर्ड केस में क्या बोल रहा है, थर्ड केस में about perpendicular bisector of any side, ठीक है गाइज़ इसका मतलब कि इस पॉइंट के अबाउट, ठीक है? इसका मतलब गाइज़ देखिए इस पॉइंट के अबाउट ये, इस पॉइंट के अबाउट, ठीक है? इस पॉइंट के अबाउट क्योंकि बाकी दोनों जो है वो भी परपेंडिकुलर टू द प्लेन ही दिया हुआ है, इसलिए इसको भी हम लोग परपेंडिकुलर टू द प्लेन he consider करते हैं, ठीक है? तो ये जो है ये इसका बाइसेक्टर है किसी एक साइड का, ओके? इसको मैं दूसरे कलर से ड्रॉ कर देता हूँ ताकि अच्छे से समझ में आए, ठीक है? तो यहाँ से देखिए इस पॉइंट के अबाउट, ओके? इस पॉइंट के अबाउट हमें फाइंड करना है। तो यहाँ से मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या हो जाएगा, देखिए क्योंकि इस पार्टिकल की जो डिस्टेंस है, इस पार्टिकल की जो डिस्टेंस है वो ए है, इस पार्टिकल की जो डिस्टेंस है ये भी ए है, और ये जो थर्ड पार्टिकल है इसकी डिस्टेंस हमें पता करना है, ठीक है? इसका डिस्टेंस हमें पता करना है, तो इसका डिस्टेंस पता करने के लिए हम लोग क्या ले लेते हैं, इसका डिस्टेंस पता करने के लिए हम लोग ये वाला ट्रायंगल ले लेते हैं, ठीक है? ये ट्रायंगल, ओके? ये ट्रायंगल ले लेते हैं। देखिए यहाँ पे मैं कर्सर चला रहा हूँ, ये वाला ट्रायंगल ले, ले, ले सकते हैं हम लोग। और इस ट्रायंगल में ये जो इसका बेस है ये ए है, और ये पूरा हाइट हमें फाइंड करना है, ठीक है? ये साइड जो इसका जो डी प्लस इसकी वैल्यू, इस, इस पूरे की वैल्यू अगर मैं कह दूं एच, ठीक है? इस पूरे की वैल्यू अगर मैं एच कह दूं तो हमें एच फाइंड करना है, ओके? तो देखिए यहाँ से हम लोग लिख सकते हैं टेन का फॉर्मूला लगा सकते हैं, हम लोग लिख सकते हैं tan sixty degree is equal to क्या हो जाएगा, टेन सिक्सटी डिग्री की वैल्यू होती है परपेंडिकुलर बाई बेस यानी एच बाई ए, ठीक है? अगेन यहाँ पे देख लेते हैं गाइज, क्योंकि ये इक्विलेटरल ट्रायंगल है तो इसका जो ये एंगल होगा ये 60 डिग्री होगा, तो इस ट्रायंगल के लिए हम लोग लिख सकते हैं tan sixty degree is equal to H by A, okay? तो यहाँ से देखिए यहाँ से क्या हो जाएगा, टेन सिक्सटी डिग्री की वैल्यू होती है रूट थ्री equal to H by A तो यहाँ से हमें मिल जाएगा H is equal to root three A okay तो थर्ड केस में मोमेंट ऑफ इनर्शिया हम लोग क्या लिख सकते हैं? थर्ड केस में मोमेंट ऑफ इनर्शिया को मैं I three कह दे रहा हूँ। तो I three की वैल्यू लिख सकते हैं M into A square plus M into A square plus M into H का स्क्वायर ठीक है गाइज़ देखिए फिगर से एक बार समझ लेते हैं। यहाँ पे देखिए, इसके अबाउट क्योंकि ये अगर एक्सिस को रोटेशन होगा तो इसकी डिस्टेंस ए तो इसका moment of inertia M into A square इसका भी डिस्टेंस ए तो moment of inertia M into A square और इसका डिस्टेंस जो है वो एच है तो एम इंटू एच स्क्वायर ठीक है? तो देखिए यहाँ से हमें क्या मिल जाएगा? यहाँ से हमें मिल जाएगा I three की value M A square M A square two M A square और प्लस एच की वैल्यू अगर हम लोग पुट कर देते हैं, देखिए एच की वैल्यू कितनी आई है? रूट थ्री ए तो ये हो जाएगा M into root three A का होल स्क्वायर ठीक है? तो यहाँ से हमें मिल जाएगा I three की value two M A square और ये कितना हो जाएगा? थ्री एम ए स्क्वायर यानी ये हो जाएगा फाइव एम ए स्क्वायर ठीक है गाइस तो थर्ड केस में जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया मिला वो हमें फाइव एम ए स्क्वायर मिला। अगर हमें इंक्रीजिंग ऑर्डर में लिखना है, जो कि क्वेश्चन में बोल रहा है तो फ़र्स्ट में कितना आएगा इस फ़र्स्ट में एट एम ए स्क्वायर आया है सेकंड केस में आया है हमारा फोर एम ए स्क्वायर और थर्ड केस में हमारा आया है फाइव एम ए स्क्वायर ठीक है? तो अगर इंक्रीजिंग ऑर्डर में हमें लिखना है तो इंक्रीजिंग ऑर्डर क्या हो जाएगा? इंक्रीजिंग ऑर्डर हो जाएगा second then third and then first ठीक है? Second then third then first second is less than third less than first ये इनका इंक्रीजिंग ऑर्डर होगा। सबसे ज़्यादा जो है, सबसे कम जो है वो सेकंड केस में है, फिर थर्ड केस में है और फिर फ़र्स्ट केस में है सबसे ज़्यादा ओके तो अगर आंसर से मैच करते हैं तो देखिए आंसर से मैच करने पे सेकंड थर्ड फ़र्स्ट जो हमारा फोर्थ ऑप्शन है, यानी ये हो जाएगा करेक्ट होप आपको समझ में आया होगा। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।